लेयर स्टुडेंट मेरा नाम हमादली है और हमारा कोर्स जावा फर बिगनर्स के आज का टॉपिक है वेरीबल वेरीबल हमारे पास एक कंटेनर है जिसमें हम अपना डेटा स्टोर कर सें वेरीबल जैसा के नाम से जाहर है कि इसकी वैल्यू चेंज होती रहती है तो यह जावा वेरीबल दूरिंग दी एंजिक्विशन ओप्रोग्राम तूर आउट दा एंजिक्विशन ओप्रोग्राम वेरीबल की वैल्यू जावा वेरीबल की वैल्यू चेंज होती रहती है वेर से data निकालना होता है तो हम variable के थूर उस data को variable के नाम को use करते हुए हम उस data को access कर सकते हैं हमारे पास data जो है वो different type का होता है numerical data भी उसे testing भी images भी videos भी तो जिस किसम का data हमें store करना होता है वैसी ही उसकी data type हम define करते हैं यहां हमारे पास कुछ बन्यादी data types हैं जो जावाग में हमें provide की हैं जैसे के byte, short, int, long, float, double, char और boolean यह ज्यादा तर जो हमारे पास data types है यह numerical data types अगर हम यहां पर देखें तो byte जो है उसका size in bytes 1 byte है यानि के 8 bit है और 8 bit इसका size है और इसकी जो range है minus 128 से 127 है यानि के हम 127 तक की value इसमें store करवा सकते हैं इससे बड़ी या minus 128 से नीचे वाली values में store नहीं करवा सकते हैं अगर हमें इससे बड़ी या 1 minus 128 से नीचे value store करवानी है तो उसके लिए हम short को use करेंगे और अगर हमें उसकी range से भी ज्यादा value store करवानी है तो integer अगर हमने कोई ऐसी value store करवानी है जिसमें floating points है, point वली values है, इशारिया वली values है तो उसके लिए फिर हम float को या double को use करेंगे characters में हमारे पास alphabetic जो characters है, a, b, c, यह हम store करवा सकते हैं और boolean में हमारे पास values वो true या false की सुर्थ में save होती है यहां पे हमारे पास एक quiz है, और quiz में हम पूछता यह चाह रहे है कि अगर हमारे पास कोई data type जिसका जो size है, वो 3 byte हो, तो अगर हमने यह पता लगाना हो कि उसमें कितनी range तक की value store बो सकती है numerical value, तो हम उसको कैसे calculate करेंगे या हम 3 bytes के अंदर हम किस range तक की value save करवा सकते हैं Thank you